Class ninth का मैथ बिहार बोर्ड का kshetrmiti 13.1 का देखिए फर्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो में सिर्फ फर्स्ट क्वेश्चन जानेंगे। आप ध्यान से देखिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए 1.5 मीटर लंबा, 1.25 मीटर चौड़ा और 65 सेंटीमीटर गहरा प्लास्टिक का एक डिब्बा बनाया जाना है। इसे ऊपर से खुला रखना है। अब जो डब्बा बनता है चारों तरफ और नीचे से ढका हुआ रहा, ये लेकिन ऊपर से खुला रखना है। प्लास्टिक सीट की मोटाई को नगण्य मानते हुए, मतलब प्लास्टिक का जो सीट है कितना मोटा है, इस मोटाई को नहीं के बराबर मानना है, उसको मानना ही नहीं है। निर्धारित कीजिए कि डिब्बे बनाने के लिए आवश्यक प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल और इस सीट का मूल्य ज्ञात करना है। यदि एक मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बीस रुपया है। आपको समझना है प्लास्टिक का जब हम डब्बा बनाएंगे चारों तरफ से नीचे से ढका रहेगा और ऊपर से खुला हुआ है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई गहराई वही ऊंचाई हुआ दिया हुआ है, तो समझ लीजिए ये घनाभ है और घनाभ का हमको निकालना है कुल पृष्ठ क्षेत्रफल अब माइनस लंबाई गुना चौड़ाई। क्यों माइनस लंबाई गुना चौड़ाई? क्योंकि ऊपर से खुला हुआ रखना है, ठीक है। तो चलिए बनाते हैं। तो हमने सवाल लिख लिया। तो देखिए यहाँ पर लंबाई 1.5 मीटर, चौड़ाई 1.25 मीटर, ऊंचाई छः पैंसठ सेंटीमीटर। चौड़ाई पैंसठ सेंटीमीटर है और सेंटीमीटर को हम मीटर में बदल लेंगे तो 100 से भाग देते हैं, पैंसठ बटा एक सौ, तो 100 से भाग देंगे तो आ जाएगा मीटर में जीरो पॉइंट छः पाँच मीटर, ठीक है। अब ये मीटर में आ गया। अब चलिए क्षेत्रफल हम निकालते हैं। एक नंबर में क्या है, डिब्बा बनाने के लिए आवश्यक प्लास्टिक का प्लास्टिक सीट का क्षेत्रफल। तो एक नंबर का हम सॉल्व करते हैं। आवश्यक प्लास्टिक सीट, सीट का क्षेत्रफल बराबर क्षेत्रफल बराबर हमको क्या करना पड़ेगा, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल या कुल पृष्ठ क्षेत्रफल, वही लिखेंगे घनाभ का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल, कुल पृष्ठ क्षेत्रफल प्लस, प्लस क्या, सॉरी माइनस करेंगे, माइनस, माइनस क्यों करेंगे, क्योंकि ऊपर से खुला रखना है। तो एक यहाँ पर जैसे कि हम अगर बनाएंगे डब्बा मान लीजिए, तो नीचे से क्या होगा, नीचे से ढका है, चारों तरफ से ढका, ऊपर से खुला होगा, तो एक भाग आयताकार भाग तो खुला हुआ है, इसीलिए ना एक भाग हम घटाएंगे। तो ऊपरी भाग का क्षेत्रफल मतलब लंबाई गुना चौड़ाई, ऊपरी भाग आयत आयताकार ही ना रहेगा ढक्कन इस प्रकार से, तो ये घटेगा इसमें से। घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, two into L B plus B H plus L H, और इसमें हम घटा देंगे एल गुना बी। तो चलिए सॉल्व करते हैं। टू इंटू एल का मान देखिए एक पॉइंट पाँच मीटर, उसके बाद बी का मान देखिए एक पॉइंट दो पाँच मीटर, उसके बाद देखिए प्लस बी, बी का मान एक पॉइंट दो पाँच मीटर गुने एच, एच का मान पैंसठ सेंटीमीटर है, हमको मीटर में बदले तो जीरो पॉइंट छः पाँच, जीरो पॉइंट छः पाँच मीटर। और ये तो two into L B B H, अब एल एच, एल का मान देखिए हमको एक पॉइंट पाँच मीटर उसके बाद, उसके बाद एच का मान हमको कितना आया, जीरो पॉइंट छः पाँच, जीरो पॉइंट छः पाँच मीटर। ये तो सिर्फ हम इस फार्मूला पर बैठाए, माइनस लंबाई गुना चौड़ाई, तो लंबाई का मान देखिए कितना है, एक पॉइंट पाँच मीटर, तो एक पॉइंट पाँच मीटर और चौड़ाई, चौड़ाई का मान कितना है, एक पॉइंट दो पाँच मीटर, एक पॉइंट दो पाँच मीटर। आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, अब इस फार्मूला पर बैठा है, इसको घटा देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा टू इंटू, तो करते हैं टू इंटू, ये दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे, ये दोनों को, फिर ये दोनों को कर लेते हैं, तो इसको गुना करेंगे यहाँ पर तो हमें ये प्राप्त होगा। अब यहाँ पर देख लीजिए, एक पॉइंट पाँच को एक पॉइंट दो पाँच से गुना किए, one point eight seven five, इन दोनों को गुना किए तो हमें इतना आया, फिर इसको, इसको, इसको गुना किए तो इतना। अब ये सबको हम जोड़ देंगे, तो चलिए जोड़ देते हैं। तो जोड़ने के बाद हमें प्राप्त होता है two into three point six six two five, point वाला गुना है तो ध्यान से करना पड़ेगा, minus one point eight seven five. अब इसमें से हम क्या करेंगे, इसमें हमें दो से गुना करेंगे, टू इंटू है तो दो से गुना करेंगे तो हमारा आ जाएगा सात पॉइंट सात पॉइंट तीन दो पाँच, तीन दो पाँच मीटर, और इसमें हम मीटर स्क्वायर हो जाएगा, मीटर स्क्वायर सभी जगह गुना करने के बाद मीटर स्क्वायर, इसमें से one point eight seven five घटा देंगे, तो one point eight seven five घटा देंगे तो हमें प्राप्त होगा पाँच पॉइंट चार पाँच मीटर स्क्वायर। ये हमारा फर्स्ट आंसर हो गया, ये इतना क्षेत्रफल डिब्बा बनाने में हमें लगेगा। अब यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि सीट का मूल्य एक मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बीस रुपया है, तो इतना सीट का मूल्य क्या होगा, तो लिखना पड़ेगा दूसरा क्वेश्चन, क्योंकि एक मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य का मूल्य बराबर एक गुना बीस रुपया, क्योंकि एक मीटर सीट का मूल्य बीस रुपया है तो एक गुना बीस रुपया। और उसके बाद यहाँ पर देखिए हमारा पास कितना आंसर आया है, इतना टोटल सीट पाँच पॉइंट चार पाँच है, तो इसलिए पाँच पॉइंट चार पाँच, पाँच पॉइंट चार पाँच मीटर स्क्वायर सीट का मूल्य बराबर तो बीस गुना कितना होगा, पाँच पॉइंट चार पाँच। तो इस प्रकार से हमारा आ जाएगा एक सौ नौ और यही आंसर। इस वीडियो में हमने फर्स्ट सवाल जाना एक्सरसाइज तेरह पॉइंट एक का, यहाँ पर देख सकते हैं आपकी क्लास का। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए। अगली वीडियो में दूसरा सवाल जानेंगे। Thank you.